Hi friends, welcome to the UPSC PCS forum. पिछले क्लास में हमने स्टार्ट किया था Gandhi इन अर्ली एजेस में और उसमें सेवेंटी एट नंबर क्वेश्चन तक देखा था। आज हम सेवेंटी फर्स्ट नंबर क्वेश्चन से देखेंगे और इसके पहले मैं आपको बोलूँगी प्लीज़ फ्रेंड्स, अगर आपने चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर शेयर एंड सब्सक्राइब करें एंड कमेंट सेक्शन में बताना ना भूलें आपको वीडियो कैसे लगा। चलिए स्टार्ट करते हैं सेवेंटी फर्स्ट नंबर क्वेश्चन से। Which of the following pair is correctly matched regarding propounding the principle of trusteeships of Mahatma Gandhi? तो कौन सा पेयर सही है महात्मा Gandhi ने जहां प्रिंसिपल ऑफ ट्रस्टीशिप का जो कंसेप्ट दिया था वो कहाँ पर? साउथ अफ्रीका 1903, दिल्ली 1905, लंदन 1904, अहमदाबाद 1906। तो Gandhi जी ने 1903 में इस्टेब्लिश किया था, establish his law firm in Johannesburg और लिव्ड देयर टिल 1910। Gandhi ने applied the principle of trusteeship और Gandhi ने यहीं पर अप्लाई किया था क्या? प्रिंसिपल ऑफ ट्रस्टीशिप। अभी जोहान्सबर्ग भी फेमस में था ब्रिक्स समिट के लिए। फिफ्टींथ ब्रिक्स समिट यहीं पे हो रहा था और हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं श्री नरेंद्र मोदी जी उसमें गए हुए थे। ब्रिक्स में कौन कौन से मेंबर है? B R I C S, Brazil, Russia, India, China and South Africa. South Africa पहले इसका मेंबर नहीं था, पहले इसका नाम ब्रिक था। सॉरी, लिंक सेट के मैं थोड़ा बता रही हूँ। करंट में है फिफ्टीन समिट इसका हुआ था कहाँ पे? जोहान्सबर्ग, साउथ अफ्रीका में, ठीक है। और अभी इसमें छः मेंबर को लाने की बात की जा रही है, जिसमें है कौन कौन सा है? एक तो इथोपिया है, ईरान है, यूएई, सऊदी अरेबिया और आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे और कौन सा था। सेवेंटी सेकेंड नंबर क्वेश्चन है, which of the following statement is not correct about Gandhian economy. तो इनमें से कौन सा जो है वो Gandhi इकोनॉमिक्स रिगार्डिंग सही नहीं है। He laid the emphasis on economy based on non violence. Centralization led to the exploitation and inequality. Hence, centralization is opponent of formation of non-violent society. He was not in favor of mechanization in India. He did not favor mechanization in USA. तो इनमें से कौन सा जो है वो सही है, सही नहीं है? तो उन he laid emphasis on economy based on non violence, ये सही है। Centralization lead to exploitation and inequality, उन्होंने कहा था कि सेंट्रलाइजेशन जो होता है वो इनइक्वालिटी और क्या करता है, एक्सप्लॉयटेशन लीड करता है, और इसीलिए उन्होंने प्रोपाउंड किया था कौन से कंसेप्ट को, पीआरआई लोकल गवर्नेंस की बात कही थी कि पावर जो होना चाहिए वो डिस्ट्रीब्यूट होना चाहिए, स्टेट बेस्ड, स्टेट लेस सोसाइटी होनी चाहिए, ना कि स्टेट बेस्ड होना चाहिए। स्टेट का बहुत मिनिमम इंटरफेरेंस होना चाहिए। He was not in favour of mechanization in India, ये भी सही है। He did not favour mechanization of USA, नहीं, ये गलत है। ऑप्शन नंबर जो डी है वो इनकरेक्ट है। Gandhi आइडियोलॉजी के बारे में हमने देख लिया कि वो the economy of every country should be defined on the basis of its climate, land and nature of its citizen. तो Gandhi जी मानते थे कि किसी भी कंट्री का वहाँ पे सेंट्रल पावर क्या है, वहाँ का सिस्टम क्या होना चाहिए, ये डिपेंड्स करता है वहाँ का क्लाइमेट क्या है, वहाँ के लैंड क्या है, वहाँ का नेचर ऑफ सिटीजन्स क्या है। हेंस उन्होंने कुछ नहीं, मतलब जो वहाँ यूएसए के जो मैकेनाइजेशन सिस्टम थे उनके बारे में उन्होंने कहीं नहीं कुछ कहा था। उनका बस मानना था कि जो कहीं की भी आइडियोलॉजी है वहाँ के क्लाइमेट और नेचर के ऊपर सूट करती है। Seventy third number question, according to M K Gandhi socio economic improvement of untouchables can be brought about. तो socio economic improvement of untouchables can be brought, कैसे किया जा सकता है सोशियो इकोनॉमिक इम्प्रूवमेंट डेवलपमेंट किसका, अनटचेबल्स का, एज पर महात्मा Gandhi. देखते हैं, by their temple entry, by providing grant in aid, by earmarking funds for their socio economic development and by stabilising cottage industry for them. तो ऑप्शन नंबर जो डी है वो कही है, सही है, क्योंकि वो उनका मानना था कि कॉटेज इंडस्ट्री क्या होगा, उनका एक एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करेगा, उनको मेन स्ट्रीम से जोड़ेगा, ठीक है, और यही एक तरीका था जिससे उनका सोशियो इकोनॉमिक इम्प्रूवमेंट किया जा सकता था। तो ऑप्शन नंबर जो डी होगा वो करेक्ट होगा। देख लेते हैं एक बार एक्सप्लेनेशन में क्या है। Gandhi socio economic policies opposes all forms of exploitation. Gandhi ji सारे तरह के जो एक्सप्लॉयटेशन पॉलिसी थी उसको अपोज करते थे। वो इंडस्ट्रियलाइजेशन, मैकेनाइजेशन में बिलीव नहीं करते थे, ठीक है। वो cottage industry, self employment, self development की बातें किया करते थे, ठीक है। India lives in its village, और उनके अकॉर्डिंग वो मानते थे कि India lives in its village, क्योंकि पॉपुलेशन जो इंडिया की थी वो मैक्सिमम वो कहाँ पर रिसाइड करती थी, विलेजेस में। स्टिल अभी भी इंडिया की जो पॉपुलेशन है around seventy percent, more than sixty five percent जो है स्टिल कहाँ पे, रूरल एरिया में लिव करती है। Naturally the development of the country depends on the development of the village, ठीक है। तो इसलिए वो बिलीव करते थे कि जब इतनी बड़ी पॉपुलेशन इंडिया के गांव में रहती है तो जब तक गांव का डेवलपमेंट नहीं होगा कैसे कोई कंट्री डेवलप कर सकता है। That is why Gandhi stress on the growth of rural industry जैसे, जैसे कि khadi, handlooms, sericulture, handicrafts, it is. Rural industries are based on family labour and requirement, require less amount of capital. तो वो क्या मानते थे कि जो रूरल इकोनॉमी है वो किस पर डिपेंड करती है, फैमिली लेबर्स के ऊपर, और उसके लिए पैसे भी, कैपिटल भी बहुत कम चाहिए होंगे। Raw materials are available in local and surrounding area, the goods that thus produce and sold in the local market. Raw material भी वहाँ प्रो, प्रो, मतलब अवेलेबल है कहाँ पर, सॉरी सॉरी फ्रेंड्स, तो जो कॉटेज इंडस्ट्री थी वो उसको डेवलप करनी चाहिए, ठीक है। तो therefore no, there is no problem with production and market. Gandhi has strongly advocate the development of cottage industry in the villages. तो Gandhi जी ने क्या कहा था, कहा था कि जो कॉटेज इंडस्ट्रीज है वो कहाँ पे, मतलब जो विलेजेस का डेवलपमेंट होना चाहिए वो बेस्ड होना चाहिए कॉटेज इंडस्ट्रीज के डेवलपमेंट में, ठीक है। और वो क्या करेगा, वो रिड्यूस करेगा बर्डन ऑन एग्रीकल्चर, और इस तरीके से क्या होगा, एग्रीकल्चर का भी बर्डन घटेगा और जो फैमिली होगी वो भी इन्वॉल्व होंगी किसमें, एम्प्लॉयमेंट में। और इस तरीके से क्या होगा, गाँव का ग्रोथ होगा और जो लोकल पीपल्स हैं, मेनली जो दलित्स हैं, अनटचेबल्स हैं, उनका अच्छे से डेवलपमेंट हो जाएगा, सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट, और वो मेन स्ट्रीम से जुड़ जाएंगे। This all villagers can get employment in their respective village, which will check the migration of और ये क्या करेगा, माइग्रेशन को भी रोकेगा जो कि अर्बन एरिया में जाते हैं और कहीं आउटसाइड ऑफ इंडिया जा रहे हैं। According to Gandhi ji, socio economic development of untouchables can be brought by establishing cottage industry for them. Seventy fourth number question देखते हैं, what does Gandhi Gandhian innovation mean. तो गांधीयन इनोवेशन का क्या मतलब है, तो to produce more from less input for more people. तो गांधीयन इनोवेशन का मतलब है to produce more from less input for people, मतलब मोर प्रोड्यूस करना लेस इनपुट से, ठीक है। तो Gandhi innovation was coined by professor Prahalad and R A Mashelkar. मतलब क्या था कि serving people with fewer resources and lower cost. This to produce more from the less input for people, more people is correct answer. 75th number question देखते हैं, which event occurred first. इनमें से कौन सा जो इवेंट है वो पहले अकर होता है, तो हम सबको पता है चंपारण सत्याग्रह 1917 में, नॉन कोऑपरेशन 1920 में, सिविल डिसोबीडियंस 1930-31 में, ये दो बार होता है। खेड़ा सत्याग्रह कब होता है, खेड़ा सत्याग्रह होता है 1918 में, ठीक। तो इनमें सबसे पहले कौन सा होता है, चंपारण सत्याग्रह। तीन कठिया सिस्टम इन चंपारण में, तीन कठिया सिस्टम का मतलब है, मैंने पिछले क्लास में बताया था कि 20 कट्ठा में क्या करते थे, तीन पार्ट, 20 कट्ठा के तीन पार्ट में इंडिगो को उगाने की बात की जा रही थी, ठीक है। Three by twenty parts of cultivation of indigo on the three by twenty part of the land. Option number जो ए होगा वो करेक्ट होगा। The story of Champaran began in the early 19th century when European planters had involved the cultivators in agreement that forced them to cultivate indigo on 3 by 20th part of their land. Towards the end of the 19th century, century, German synthetic dyes forced indigo out of the market and European planters of Champaran to remove the obligation of cultivating indigo on the cultivators tried to secure enhancement in rates and other illegal dues as a price of for their. तो क्या हो गया था ना कि जो प्लांटर्स थे, जो यूरोपियंस थे, वो क्या करते थे, अर्ली नाइनटीन सेंचुरी में वो फोर्स किए थे जो पीजेंट्स थे उनको इंडिगो, इंडिगो उगाने के लिए, और तीन बाई ट्वेंटी एट पार्ट पे वो उगाने की बात करते थे। फिर उसके बाद क्या, अगर जैसे ही नाइनटीन्थ सेंचुरी का एंड होते हैं, ठीक है, तो जर्मनी जो जर्मन सिंथेटिक डाइस है वो वो बहुत अच्छे आने लगे इंडिगो कंपनी। उनका जो कलर था वो बड़ा ही अच्छा था जर्मन डाई का। और इससे क्या होने लगा, जो इंडिगो जो इंडिगो उगाया जाता था वो मार्केट से जाने, उनका जो वैल्यू था वो घटने लगा, ठीक है। और जिसकी वजह से क्या होता है कि इंडिगो कल्टिवेटर्स के ऊपर ज़्यादा फोर्स पड़ने लगता है। And to remove the obligation of cultivating indigo on the cultivators try to secure enhancement in rents and other illegal dues as a price for the lease, ठीक है। और इसी चक्कर में रेजिस्टेंस स्टार्ट हो जाता है। रेजिस्टेंस आया सरफेस इन 1908 और रेजिस्टेंस स्टार्ट हो जाता है कब? 1908 में। बट मोमेंटन व्हेन लेकिन मोमेंट वो समय आ गया जब राजकुमार शुक्ला जो कि चंपारण के ही रहने वाले थे, एक लोकल मैन थे, वो किसको इन्वाइट करते? महात्मा Gandhi को। महात्मा Gandhi उस टाइम सक्सेसफुल मतलब जो साउथ अफ्रीका का जो सत्याग्रह किया था उन्होंने, उसमें वो काफ़ी सक्सेसफुल हुए थे और वहाँ से वो रिटर्न हुए थे सक्सेसफुली। और उन्होंने क्या किया था, Gandhi जी को परसुएट किया था इस चंपारण में आने के लिए और इसके रिगार्डिंग इन्वेस्टिगेशन में पार्ट लेने के लिए, ठीक है। I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। सेवेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन देखते हैं, who drew Gandhi ji attention to the plight of indigo peasants in Champaran? तो वो है राजकुमार शुक्ला जी। ऑप्शन नंबर जो डी होगा वो करेक्ट होगा। सेवेंटी एट्थ नंबर क्वेश्चन देखते हैं, the Champaran movement was basically against. Champaran movement किसके अगेंस्ट था? कैश क्रॉप्स के, ठीक है। कैश क्रॉप्स क्या था? वो था इंडिगो का कल्टीवेशन, ठीक है, जो कि तीन बाई ट्वेंटी पार्ट पे उगाया जाता था। At which place of Bihar Gandhi ji started Satyagraha movement for the first time in India? तो वो है चंपारण। ऑप्शन नंबर जो डी होगा वो करेक्ट होगा। एटी एट्थ नंबर क्वेश्चन देखते हैं, Gandhi ji Champaran movement was for. तो Gandhi जी का जो चंपारण मूवमेंट था वो किस लिए था? वो था regarding solving the problems of indigo worker, और हमने कभी काफ़ी अच्छे से इसको डिस्कस कर लिया। डी नंबर इसका आंसर होगा। Champaran Satyagraha was related to Tinkathia system था ये। एटी सेकेंड नंबर क्वेश्चन है, the system of Tinkathia in the district of Champaran meant. तो सिस्टम ऑफ तिनकठिया जो कि डिस्ट्रिक्ट ऑफ चंपारण में फेमस था वो क्या था? तो cultivation of indigo by the peasant on three by twenty eight part of the land. तो इंडिगो का कल्टीवेशन तीन बटे ट्वेंटी एट पार्ट में, तो ऑप्शन नंबर जो ए होगा वो करेक्ट होगा। एटी थर्ड नंबर क्वेश्चन देखते हैं, with which place and cultivation Tinkathia Kanoon is related. तो कौन से प्लेस से तिनकठिया कानून रिलेटेड था? तो चंपारण इंडिगो, जिसको नील भी कहते थे। ऑप्शन नंबर जो सी होगा वो करेक्ट होगा। Tinkathia Kanoon system was an agreement that force the cultivator of Champaran to cultivate indigo on three by twenty part of the holdings, ठीक है। Gandhi ji launch the first Satyagraha in Champaran. Whole India में Gandhi जी ने चंपारण मतलब किस सत्याग्रह को कहा जाता है होल इंडिया सत्याग्रह, फर्स्ट फर्स्ट gandhi जी का सत्याग्रह? तो वह है रॉलेट एक्ट के अगेंस्ट जो सत्याग्रह gandhi जी लेके आते हैं उसको बोलते हैं। ठीक है, ध्यान में रखेंगे। ये सत्याग्रह फर्स्ट रहा था gandhi जी का as a limited place only for Champaran of Bihar, लेकिन होल इंडिया के लिए जो था वो रॉलेट एक्ट के अगेंस्ट था। Doctor Rajendra Prasad persuaded Mahatma Gandhi to come to Champaran to investigate the problem of peasants. Second है Acharya J B Kripalani was one of the Mahatma Gandhi colleagues in his Champaran investigation. तो ऑप्शन नंबर इसमें से कौन सा सही होगा? ऑप्शन नंबर जो बी होगा वो इनकरेक्ट होगा, सॉरी ऑप्शन नंबर जो बी होगा वो सही होगा। हमें पता है राज, राजेंद्र प्रसाद नहीं थे, वो राजकुमार शुक्ला थे। राजकुमार शुक्ला ने महात्मा Gandhi को क्या रिक्वेस्ट किया था चंपारण आने के लिए और इन्वेस्टिगेट करने के लिए प्रॉब्लम्स ऑफ इंडिगो कल्टीवेटर्स। तो Rajkumar Shukla decided to follow Gandhi ji and persuaded him to come Champaran and investigate the problem. Acharya J B Kripalani was one of the Mahatma Gandhi colleagues in Champaran investigation. तो चंपारण के इन्वेस्टिगेशन में आचार्य जो जे बी कृपलानी जो थे वो वन ऑफ द कलीग थे। ठीक है, Rajendra Prasad, Mahadev Desai, C F Andrews जिनको दीनबंधु भी कहा जाता है। ठीक है, देशबंधु मैंने बोला था सी आर दास को कहते हैं, सी आर दास चितरंजन दास। ठीक है, doctor Anugrah Narayan Sinha, Rajkishore Prasad, H S Pollock were Gandhi colleagues in the Champaran movement. तो कौन कौन से लोग थे उनके कलीग्स? कलीग्स थे Mahadev Desai, Rajendra Prasad, J B Kripalani, C F Andrews, Anugrah Narayan Sinha, Rajkishore Prasad, H H H S Pollock. किसके कलीग थे? Gandhi जी के। और बुलाया कौन था? वो बुलाए थे राजकुमार शुक्ला ने। एटी फिफ्थ नंबर क्वेश्चन देखते हैं, Who drew Mahatma Gandhi attention towards the exploitation of peasants by the European indigo planters? तो है राजकुमार शुक्ला जी। ऑप्शन नंबर जो बी होगा वो करेक्ट होगा। Who invited Gandhi ji Champaran? तो वो हैं राजकुमार शुक्ला जी। सेम क्वेश्चन है, राजकुमार शुक्ला जी ने क्या किया था? रिक्वेस्ट किया था महात्मा Gandhi को चंपारण आने के लिए जब वो मिले थे उनसे लखनऊ में। ठीक है, एटी सेवन्थ नंबर क्वेश्चन देखते हैं, Which of the following is associated with the Champaran Satyagraha of Mahatma Gandhi? तो वो कौन है? तो वो है राजकुमार शुक्ला। कितना क्वेश्चन पूछा गया राजकुमार शुक्ला के ऊपर आप देख सकते हैं। Those who join Mahatma Gandhi during the Champaran Satyagraha included. तो चंपारण सत्याग्रह में किसने महात्मा Gandhi को ज्वाइन किया था? तो वह है राजेंद्र प्रसाद और अनुग्रह नारायण सिन्हा। ऑप्शन नंबर जो सी होगा वो करेक्ट होगा। एटी नाइन्थ नंबर क्वेश्चन देखते हैं, the person not connected with Champaran movement was. तो इनमें से कौन से जो पर्सन थे वो कनेक्टेड नहीं थे चंपारण मूवमेंट से? तो वो है जयप्रकाश नारायण कनेक्टेड नहीं थे। बाकी राजेंद्र प्रसाद, अनुग्रह नारायण सिन्हा, जे बी कृपलानी, ये तीनों ही सी एफ एंड्रयूज भी थे। ठीक है, ये लोग कनेक्टेड थे किससे? महात्मा Gandhi से, पर जय जयप्रकाश नारायण नहीं थे।
After returning from South Africa Gandhi ji launch his first successful satyagraha in, तो साउथ अफ्रीका से आने के बाद Gandhi जी ने अपना सक्सेसफुल सत्याग्रह लॉन्च किया था कहाँ पे? चंपारण में 1917 में। पुअर पीजेंट जो थे indigo planters of the district, कौन से district? Champaran district, invited Gandhi ji to come there to see the grievances of much exploited peasants. और Gandhi जी रिटर्न होते हैं कब साउथ अफ्रीका से? नौ दिसंबर, नौ जनवरी 1915 को। एंड 1917 में वो लॉन्च करते हैं अपना पहला सक्सेसफुल सत्याग्रह कहाँ पर? चंपारण में, on the request of Rajkumar Shukla. Ninety first number question, in which of farmers movement did Mahatma Gandhi participate first of all? Champaran, सिर्फ चंपारण से ही क्वेश्चन है। At which of the following places did Mahatma Gandhi first start his Champaran? तो वो है फर्स्ट स्टार्ट सत्याग्रह, तो ये भी है चंपारण। नाइन्टी थर्ड है at which places in Gandhi ji had his first satyagraha, तो वो है Champaran. Ninety fourth number, who amongst the following invited Mahatma Gandhi to Champaran in connection with the indigo cultivation? And same question होगा राजकुमार शुक्ला, ठीक है। और इनमें कौन कौन थे? Brajkishore, Rajendra Prasad, Anugrah Narayan Sinha, Acharya Kripalani, C F Andrews, others. Which of the following statement is not correct about Champaran Satyagraha? तो इनमें से कौन सा जो है स्टेटमेंट वो करेक्ट नहीं है चंपारण सत्याग्रह से? It was connected with the peasant, it was launched against the Tinkathia system. Doctor Rajendra Prasad and J B Kripalani cooperated with Mahatma Gandhi in it. It was the first movement launched by Mahatma Gandhi on all India level. तो हमें बताना है कि कौन सा सही है। मैंने अभी जस्ट बताया कि ऑल इंडिया लेवल पे ये सत्याग्रह लॉन्च नहीं किया गया था महात्मा Gandhi के द्वारा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर जो डी होगा वो इनकरेक्ट था, क्योंकि चंपारण जो सत्याग्रह था वो लिमिट था, चंपारण रीजन था, ठीक है। जब first movement start with Mahatma Gandhi at all India national level वो था रॉलेट सत्याग्रह, 1919 में वो लॉन्च किया गया था, ठीक है, रॉलेट एक्ट के अगेंस्ट। रॉलेट एक्ट क्या था? नो अपील, नो वकील, नो दलील सिस्टम, ठीक है। 96 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, who was the national leader of Champaran indigo movement? तो नेशनल लीडर कौन थे चंपारण इंडिगो रिवोल्ट के? तो वो है महात्मा Gandhi, ठीक है। नाइन्टी सेवन्थ नंबर, सिर्फ हम चंपारण का ही आज लग रहा है देख रहे हैं। Who had oppose the Champaran Satyagraha of Mahatma Gandhi? और किसने अपोज किया था चंपारण सत्याग्रह महात्मा Gandhi का? तो आप ध्यान में रखेंगे वो है एन जी रांगा, ठीक है। ये थोड़ा अलग सा क्वेश्चन है, पर आप ध्यान रखें एन जी रांगा ने अपोज किया था चंपारण सत्याग्रह को जो महात्मा Gandhi के द्वारा चलाया गया था। जबकि रविंद्रनाथ टैगोर ने अपने टाइटल दे दिया था महात्मा ड्यूरिंग चंपारण सत्याग्रह। तो ये दोनों ही बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि जो रविंद्रनाथ टैगोर हैं अपने महात्मा की उपाधि जो टाइटल थी वो कब रिनाउंस कर दी थी, तो वो चंपारण सत्याग्रह के टाइम पे, और एन जी रांगा ने अपोज किया था चंपारण सत्याग्रह को। नाइन्टी एट नंबर क्वेश्चन देखते हैं, What was the reason for Mahatma Gandhi to organize a satyagraha on behalf of the peasant of Kheda? तो क्या रीजन था जो खेड़ा में सत्याग्रह स्टार्ट किया गया था महात्मा Gandhi का? तो पहला है the administration did not suspend the land revenue collection in spite of drought. Administration propose to introduce permanent settlement in Gujarat.
इनमें से कौन सा जो ऑप्शन है वो करेक्ट है? तो ऑप्शन नंबर जो ए है वो करेक्ट है, क्योंकि जो एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो लैंड रेवेन्यू को सस्पेंड नहीं की थी despite of being there drought. जबकि जो परमानेंट सेटलमेंट था, मैंने बताया था ये 1793 में स्टार्ट किया गया था कॉर्नवालिस के द्वारा, बंगाल उड़ीसा में स्टार्ट किया गया था, ठीक है, बंगाल बिहार उड़ीसा वाराणसी में स्टार्ट किया गया था वो लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा 1793 में। तो ऑप्शन नंबर जो बी होगा वो इनकरेक्ट होगा, ऑप्शन नंबर जो ए होगा वो करेक्ट होगा। खेड़ा ना गुजरात का एक प्लेस है, ठीक है, और वहाँ पे पीजेंट्स जो थे वो फ्रिक्वेंटली फेस कर रहे थे पॉवर्टी, फेमाइन और ब्रिटिश डिस्क्रिमिनेशन, और वहाँ पे प्लेग भी काफ़ी चल रहा था, ठीक है। The famine had destroyed the agrarian economy of the region, और फेमाइन की वजह से क्या हो गया था, जो वहाँ की एग्रेरियन इकोनॉमी है वो भी काफ़ी डिस्ट्रॉयड हो गई थी। Revolt was against the taxes and rent that had to be paid to the Britishers. जैसे कि मैंने बताया था कि लैंड रेवेन्यू सिस्टम लगा दी गई थी पीजेंट्स के ऊपर काफ़ी पहले ही, जिसके लिए बहुत सारे लॉ आए थे, रैयतवाड़ी सेटलमेंट आई थी, महालवाड़ी सेटलमेंट आई थी और परमानेंट सेटलमेंट आई थी, और उस टाइम से ये चली रही थी लैंड रेवेन्यू सिस्टम का। और लैंड रेवेन्यू रिवोल्ट जो होता है फेमाइन और इसके बावजूद भी उनके ऊपर जो टैक्स लगाया जाता है उसी के अपोज में ये रिवोल्ट होता है। The government said that if taxes were not paid the property would be seized. और गवर्नमेंट ने क्या कहा था कि अगर टैक्स नहीं पेड किया जाएगा तो उनकी जो प्रॉपर्टी होगी वो सीज कर ली जाएगी। और इसके अगेंस्ट में स्टार्ट होता है खेड़ा मूवमेंट, खेड़ा सत्याग्रह, ठीक है। तो I hope आप लोगों को यहाँ तक अच्छा लगा होगा। अच्छा लगे तो हमारे चैनल UPSC PCS FORUM को ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you so much, bye.